रोजाना ऐसे ही लेटेस्ट गोवर्मेंट जो अब्डेट्स पाने के लिए हमारे चैनल हेल्पिंग हैंड को सब्सक्राइब कीजिए जैहिन दोस्तो आईजी सी ए आर मतलकि इंद्रा गांधी सेंटर फोर एटोमिक रिसर्ज की तरफ से दोस्तो जो है एक बहुत बड़ी भरती का जो है एड़ाट्रेजमेंट जारी किया गया है इसके अंदर दोस्तो दो तरह की पोस्टे आयोई हैं एक है दोस्तो डायरेक्ट और दूसरा दौस्तो स्टैपेंडरे ट्रेनि डैर्यक्रूट्मेंट्मेंग दोस्तो जो है पक्की वरती है त्यों है? त्रफ संजिए बाइन्ध की एक है टेकनिकल ओफिसर की एक है Scientific Officer की 3 है, Technical Officer की 41 है, Technician की 1 है, Stenographer की 4 है, UDC की 8 है, Driver की 2 है, Security Guard की 2 है, Work Assistant की 20 है, Canton Attendant की 15 है, Total 98 Vacancy Direct Recruitment में है दोस्तो स्टाइपेंडरी Training में Category 1 और Category 2 है, दोस्तो जो स्टाइपेंडरी Training Category 1 के अंदर 68 Vacancy है, स्टाइपेंडरी Training Category 2 के अंदर 171 Post है, Total 239 Post इसके अंदर आयोई है दोस्तो, Post-Wise Discussion कर लेते हैं, सबसे पहली Post है Scientific Officer की, इसके लिए दोस्तो आपने PhD कर रखी हो, Metallurgical Engineering में या Material Engineering में, साथ में आपने B.Tech, Metallurgy से, या दोस्तो आपने MSC कर रखी हो, Physics से, या Chemistry से, या Material Science से, with 60% marks इसके साथ साथ दोस्तो, आपके पास Post-Docctoral Research Experience होना चाहिए, चार साल का, इसके साथ साथ दोस्तो, आप 18 साल से लेकर 40 साल तक इस Post का एपलाई कर सकते हो, 78,800 रुपया आपकी salary बनने वाली है, साथ में दोस्तो, आपको DA, HRA जैसे perks भी आपको इसके अंदर दिये जाएंग प्रति एक कोशन तीन नंबर का होगा, और दोस्तो, एक नंबर की उसके अंदर जो दोस्तो, negative marking रहने वाली है, जोस्तो, यह आपका test होगा, सिर्फ qualifying आपका selection जो दोस्तो, आपके personal intro पे ही depend करेगा, उसी के marks जो है दोस्तो, काउंट किये जाएंगे, पोर्स दोस्तो, जो है 40 साल तक आप इस post पे apply कर पाओगे, 78,800 रुपय आपकी salary बलने वाली है, साथ में आपको दोस्तो जो है, बाकी प्रक्स भी आपको मिलने वाले है, जैसे DA, HR, इसके साथ साथ दोस्तो, आप selection process की बात करें, तो दोस्तो, scientific officer का जो selection process मैंने अभी बताया था आपको, वही दोस जो दोस्तो इसका भी रहने वाला है, टेक्निकल क्यित और scientpicer का स्ञेप से रहने वाला है, लिएल्यक्नर का साथ आपने जो स्ङ्छय करके हो, physics से या इलेक्त्रानिक से, आपने जो बीक्रेक रक्राध करके हो, शीजटoks से, और माच्छय करके है में या दोस्तो, आपने ज और दोस्तो, आपकी जो percent है, जो 60% हो, तो दोस्तो, जो है आप इस पॉस्ट कर सकते हो। Scientific official material science के लिए दोस्तो, आपने जो है PhD कर रके हो material science से या physics से, साथ में आपने जो दोस्तो, B.S.C. कर रके हो physics से और आपने MS.C. कर रके हो physics से या material science से, with 60% marks और दोस्तो scientific official metallurgy के लिए दोस्तो आपने जो है PhD कर रकी हो साथ में आपने जो दोस्तो bachelor degree कर रकी हो BE metallurgy के अंदर या BSC physics के अंदर और साथ में आपने जो दोस्तो master degree कर रकी हो MSC physics से या material science से with 60% marks दोस्तो आप जो है 18 साल से लेकर 30 साल तक इस post पर अप्लाई कर सकते हो 67,700 रुप्या आपको salary मिलने वाली है दोस्तो selection process वही रहने वाला है दोस्तो जो technical officer का था इसके बाद दोस्तो technical officer की 41 post है अलग-अलग discipline में दोस्तो ये post आयो है atmospheric science और meteorology में दोस्तो एक vacancy है इसके लिए दोस्तो आपने MSC या Mtech कर रखा हो atmospheric science में या meteorology में with 60% marks इसके बाद दोस्तो जो है chemical के अंदर 3 vacancy है civil के अंदर 2 vacancy है computer science के अंदर 1 vacancy है electrical के अंदर 3 vacancy है electronics के अंदर 6 है Instrumentation के अंदर 2 है Mechanical के अंदर 17 vacancy है Mechatronics के अंदर 1 है और Metallurgic के अंदर 3 vacancy है इसके लिए दोस्तों आपने जो है BE या BTEC आपने करका हो With 60% marks दोस्तों जो आपने BE या BTEC करका हो इसी relevant field में या इसी discipline में अपने कर रखा हो और दोस्तों Chemistry discipline के अंदर एक vacancy है सब्जेक्स के अंदर जो है पैथिस साल तक seems पॉसक के डार हो सब्जेक्ट के अंदर दोस्तों आप 18 साल से लेकर 35 साल तक इस पोस्के निया सकते हो इस वाल करता हो सामर्ण है साथ में आपने आपने तो हड़ी है c antis क्षोई आप सो रुपएR тебе पर्क्स भी मिलें गे तो सेलेक्शेन प्रोसेस वही रहने वाला है जियो दोस्तों टेक्निकल ओफीशर का प्रपाशन के अटेक्स किया था जो आपने 10-hthal पाच कर रुक्ते हो साथ noon के आपके पास चया सब्सक्राइब के बेख पाके हो की यह साटिक में आपके पास होना से यह 18 साल से लेकर 35 साल तक आप इस पोस्ट के अप्लाइक कर सकते हो 2700 रुप्या अपकी सैलरी बनने वाली है इसके बाद दोस्तो इसका प्री टेस्ट होगा उसके बाद दोस्तो आपका एडवांस टेस्ट होगा और इसके बाद दोस्तो आपका स्किल टेस्ट लिया जाएगा इसके बाद दोस्तो अगली पोस्ट होने वाली है स्टेनोग्राफर की इसके अंदर दोस्तो चार वेकेंसी आई है इसके लिए दोस्तो आपने जो है मैट्रिक पास करके हो with 50% marks साथ में दोस्तो आपकी जो है इंगलिस सोट हैंड होना चाहिए 80 word per minute और दोस्तो इंगलिस में आपकी टाइपिंग होनी चाहिए 30 word per minute 18 साल से लेकर 27 साल तक आप इस पोस पर प्लाइक कर पाओगे 25,500 रुपया आपकी सैलरी बनने वाली है सेलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो दोस्तो सबसे पहले आपका टेस्ट होगा जिसके अंदर दोस्तों जो है 100 question आएंगे 25 question general English के 25 question general knowledge के 25 question general intelligence and reasoning के और 25 question दोस्तों जो है quantitative aptitude के हर एक question तीन नबर का होगा और दोस्तों हर एक question गल्द question पे एक नबर आपका काट लिया जाएगा इसके बाद दोस्तों आपका होगा stenographic skill test जिसके अंदर जो है दोस्तों आपकी English short hand और दोस्तों English की टाइप रैटिंग चेक की जाएगी अगली पोस्तों जो है UDC की है upper division current इसकी दोस्तों आठ वेकेंसी आई हैं इसके दोस्तों आपने जो है डिग्री करके हो with 50% marks 18 साल से लेकर 27 साल तक आप इस post reply कर पाऊगे 25,500 रुपया आपकी salary बनने वाली है selection process की बात करें तो दोस्तों सबसे पहले आपका एक test होगा objective type का आपका paper होगा 100 question आपको देखने को मिलेंगे हरे question तीन number का होगा 25 question general English के 25 general knowledge के 25 general intelligence and reasoning के और 25 quantitative aptitude के एक number दोस्तों जो है negative marking का आपका काटा जाएगा दोस्तों सिर्फ ये जो है qualifying है इसके बात दोस्तों आपका जो level 2 का test होगा दोस्तों ये जो है descriptive होने वाला है इसके अंदर दोस्तों जो है आपकी दो part होगे part A और part B पार्ट ए में दोस्तों आपकी English language check की जाएगी जिसमें जो है दोस्तों comprehensive आएगा प्रेशिस आएगा और English grammar आएगी दोस्तों ये जो है सिर्फ English check की जाएगी इसके अंदर इसके बाद दोस्तों आपका जो है part B होगा जिसमें दोस्तों जो है essay आएगा नोटिंग आएगा ड्राक्टिंग आएगा दोस्तों आप पार्ट B को English में भी attempt कर सकते हो और दोस्तों आप जो इसे हिंदी में भी attempt कर सकते हो इसके साथ साथ दोस्तों जो है पेपर वन जो है मतलकि जो सबसे पहला जो आपका पेपर होगा objective टाइप उसके जो है 20 गुना बच्चों को जो दोस्तों कि दोस्तों आपका जो है descriptive paper होगा इसी के भी आप पर जो है दोस्तों आपका selection किया जाएगा दोस्तों इसी से जो है दोस्तों आपकी मेरिट लिस्ट त्यार की जाएगी अगली पोस्तों जो है ड्राइवर की है इसकी अंदर जो है दोस्तों आप आपने 10th किलास पास कर रखे हो आपके पास जो दूस्तों ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए लाइट विकल और हैवी विकल को चलाने का मोटर मेकेनिजम की जो हुआ अपको नोलिज होनी चाहिए साथ में आपके पास जो दोस्तों तीन साल का experience होना चाहिए दोस्तों आप जो अच्छा साल से लेकर 27 साल तक आप इस पोस्पे अप्लाइक कर सकते हो 19,900 रुप्या आपकी सैलरी बनने वाली है सेलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो दोस्तों सबसे पहले आपका टेस्ट होने वाला है जिसके अंदर जो दोस्तों 50 को सुनोंगे objective type की हरी question तीन नंबर का है एक नंबर की negative marking रहने वाली है दोस्तों इसका जो स्लेबस है इन्होंने यहां पर दिया हुआ है दोस्तों आप यहां से जो इसका स्लेबस चेक कर सकते हो जो आपका टेस्ट होने वाला है इसके बाद दोस जो है security guard की दो पोश्ट है इसके लिए दोस्तों आपने जो है टेंथ क्लास पास करकियो या दोस्तों आप जो है आर्म्ड फोर्से से आप होने चाहिए हो अट्रा साल से लेकर 27 साल तक आप इस पोश्व एपलाई कर सकते हो अट्रा आजार रुप्य आपकी सैलरी बनने वा सेंटिमेटर दोस्तों मेल जो कंडिडेट है उनकी चैस्ट मापी जाएगी 80 सेंटिमेटर आपकी चैस्ट होनी चाहिए और 5 सेंटिमेटर का इसके अंदर एक्सपेंशन होना चाहिए इसके बाद दोस्तों आपको फिजीकल टेस्ट होगा जिसमें दोस्तों सबसे मेल के लि सबते दोस्तों आप जो है जवाई जो दोस्ता आप यहां से कर सकते हूं इसके बाद दोस्तों बात कर लेतैं फिमिल की टेस्ट की इसके जोस्तों आपको 20 सेंड दिये जैंगे 100 मिटर रन के लिए दोस्तों आपकी जो है लोंग जंप होगी 2.7 मेटर की मनल की 9 10 फूट ऑप जो यहां से चेक कर सकते हो इसके बाद दोस्तों आप का टेस्ट्स में अचरेस करें सब्सक्यों कुछ tief को चछीव करें sortir कि फैस्ट्रम कट जाएगा अगली पोस्ट दोस्तों जो है वर्क असिस्टेंट के हैं इसके अंदर कुल 20 पोस्ट ने दोस्तों आपने जो है 10th क्लास पास कर रखे हो 18 साल से लेका 27 साल तक आप इस पोस्ट से फ्लाइक कर सकते हो 18000 रुपया आपकी सेलरी बनने वाली है सेलेक्शन प्रोसेस की परेस्रों आपका फरी टेस्ट होगा जिसके अंदर 50 सुनाएंगे में स्कूर्ण के 20 सांइंस के 20 को सुनाएंगे और हरे कोशन टीन नंबर का होगा और दोस्तों गल्त क्षेंट पे जो दोस्तों एक नमबर आपका कार्ट लिए डाएगा उसके बाद दूस्त आपका की English के दोस्तों जो दस को सुनोंगे हरे कुशन ती नंबर का है एक नंबर की नेगटिव मार्किंग इसके अंदर रहने वाली है दोस्तों आपका जो सेलेक्शन है इस की नंबर की नेगटिव मार्किंग रहने वाली है उसके बाद दोस्तों आपका जो है एडवांस टेस्ट होगा जिसके अंदर जो दोस्तों पचास कोशन होगे आपको दो घंटे मिलेंगे एमसी क्यों बेश्ट आपका फेपर होगा मैथ के 15 कोशन होगे साइंस के 15 होगे जनर्नल वेनेस के 10 होगे और दोस्तों बेसिक इंगलीज के जो दोस्तों 10 को सुनोंगे हरे कोशन तीन नंबर का होगा एक नंबर की नेगटिव मार्किंग रहने वाली है इसके साथ साथ दो दोस्तों आपका जो सेलेक्शन है दोस्तों आपका जो सेलेक्शन है एडवांस टेस्ट की मेरिट के भियाब पर यह आपका सेलेक्शन किया जाएगा दोस्तों बात कर लेते हैं स्टाइपेंडरी टेनी कर्टेगरी वन के अंदर केमिकल के अंदर तीन है इसके दोस्तों से दोस्तों इταलेक्ट्रोनिक्स इंजिनिरिंग से अंदर 15 के लिए इसके लिए दोस्तो आपने डीप्लोमा कर राहती हो से चीश्री इंजिनिरिंग की अंदर के स्टों तीन वेकेंश्ड लोगेंश से यह इसके बद दो आपने फिजिक्स के अंदर जो तेरह वाकैंश्य के एदर तेरह लेकर हो फिजिक्स से विद शिक्स्टी परसेंश्ड मार्ग और दोस्तों साथ-साथ आपने कमेस्ट्री ओर मैस भी आपन परण टेस्ट होगा जिसके अंदर जो दोस्तों सो खूशन आपको देखने को मिलेगे एम स्यूक्टिव बेसट आपका प्रोलगा थो गंटे का प्रोने वाला है फ़यकोशन तीन नंबर का उगा एक नंबर की negative marking रहने वाली है इसके बाद दोस्तो आपका परसनल इंट्रो होगा परसनल इंट्रो की main है दोस्तो इसी के बिहाब पर जो है दोस्तो आपका selection किया जाएगा return test सिर्फ qualifying है परसनल इंट्रो के marks आपके count किये जाएगे के बाद दोस्तो बात कर लेते हैं stipend returning category 2 के अंदर इसके अंदर दोस्तो जो है draftsman mechanical की 11 वेकंसी है electrician electronic mechanic और instrument mechanic की 52 वेकंसी है fitter and rigger की 53 वेकंसी है mechanical machine tool maintenance machinist और turner की 9 वेकंसी है plumber mason और carpenter की 6 वेकंसी है refrigeration and air conditioning mechanic या plant operator की 14 वेकंसी है welder की 5 है इसके अंदर दोस्तो आपने जो दोस्तो education qualification की बात करें तो दोस्तो आपने जो है 10th class pass करके हो with science and math with 60% marks या दोस्तो आपने 12th class with science subjects आपने पढ़ रखा हो और दोस्तो आपने 60% marks अपने ले रखे हो इसके साथ साथ दोस्तो आपने इन पोश्टर के लिए जो है दोस्तो आपने जो है ITI का जो है certificate ले रखा हो अपने ट्रेड से संबंदित इसके बाद दोस्तो जो है lab assistant की जो है दोस्तो यहां पर जो है 21 vacancy आई हो है इसके लिए दोस्तो आपने जो है 10th class pass करके हो साथ साथ दोस्तो आपने जो है 12th class pass करके हो with 60% marks 12th class के अंदर जो है दोस्तो आपने physics, chemistry और mathematics आपने पट रखे हो 18 साल से लेकर 22 साल तक दोस्तो जो है आप इस पोस्तो के एपलाई कर पाऊगे दोस्तो आपका जो selection है pre test, advanced test और skill test के भियाप पर होगा सबसे पहले दोस्तो आपका pre test होगा जिसके अंदर जो दोस्तो 50 question आपको देखने को मिलेंगे एक घंट आपको दिया जाएगा, mcq based आपका paper होगा, math के 20 को सुनोंगे, science के 20 होगे और general evidence के 10 को सुनोंगे तीन नंबर का हरी question होने वाला है, negative marking जो दोस्तो एक नंबर की रहने वाली है इसके बाद दोस्तो आपका जो advanced test होगा, जिसके अंदर जो दोस्तो आपको 2 घंटे दिये जाएंगे 50 question आपको मिलने वाले है, mcq based आपका paper होगा, हरी question तीन नंबर का होगा, एक नंबर की negative marking रहने वाली है इसके बाद जो minimum qualifying जो दोस्तो इसके लिए रखे गए है advanced test में जो दोस्तो आप general हो और AWS हो तो दोस्तो आपको 30% mark score करने पड़ेंगे और OBC और SE को 20% marks आपको score करने पड़ेंगे और दोस्तो advanced test में जो दोस्तो आपके trade से सम्मधित question आपको देखने को मिलेंगे advanced test के भीहाब पर ही दोस्तो आपका जो selection किया जाएगा इसके भीहाब पर जो दोस्तो आपको trade test या skill test के लिए qualify माना जाएगा दोस्तो आपकी जो merit list है advanced test के भीहाब पर बनने वाली है trade test या दोस्तो skill test सिर्फ qualifying nature का रहने वाला है stipendary training की training की बात करें तो दोस्तो आपके training 2 साल की रहने वाली है कल पक्तम में आपके training होने वाली है सबसे पहले दोस्तो आपको जो 6 मन्त की training दी जाएगी classroom training उसके बाद दोस्तो आपको जो है 18 महीने की training दी जाएगी implant या on job training मतलब की आपको फिल्ट training आपको दी जाएगी दोस्तो salary की बात करें तो दोस्तो जो category 1 के जो candidate होगे उन्हें दोस्तो जो है पहले साल में 16,000 रुपे मिलेंगे और दूसरे साल में 18,000 और दोस्तो जो category 2 के होंगे उन्हें दोस्तो जो है पहले साल मिलेंगे 10,500 रुपे और दोस्तो दूसरे साल आपको मिलेंगे 12,500 रुपे इसके साथ दोस्तो आपको हर एक साल तीन हजार उपे आपको जो है book allowance आपको मिलने वाला है यदि दोस्तो आप जो है theoretical training में 50% marks score कर लेते हो उसके बाद दोस्तो आपको फिल्ट training में 50% marks score कर लेते हो और उसके बाद दोस्तो आपको जो इंट्रो होगा दोस्तों आपको जो JULYS,900 रुपय आपकी सैलली बनेगी उसके बाद और दोस्तों जो टैयरी पेंटरी टैइनी कर्टाइगरी टू के हैं उन्हें दोस्तों जो टेकनिशियन C और टेकनिशियन B की पॉस्ट पर रखा जाएगा Technician C को 22,500 रुपे सेलरी दी जाएगी और दोस्तो जो Technician B होगा उन्हें दोस्तो जो है 21,700 रुपे सेलरी दी जाएगी इन सबी पोश्टों के लिए Age Lexington की बात करें तो SC और HD को 5 साल की OBC Non-Crimulier को 3 साल की और PH Candidate को 10 साल की Age Lexington इसके अंदर दी जाएगी यदि दोस्तो application fees की बात करें तो दोस्तो आप जो है category यहां से चेक कर सकते हैं यहां पर जो स्क्रीन पोश्ट करके आप चेक कर सकते हो कि दोस्तो आप किस पोश्ट के लिए अपलाई करोगे और दोस्तो आपको जो है कितनी fees आपको payment करनी पड़ेगी दोस्तो मैंने इस notification का link दोस्तो मैंने decision box में डाल दिया है यदि दोस्तो आपका कोई भी question है कोई भी doubt है क्योई भी क्यों ही हो तो comment box में पूछ सकते हो दोस्तो ऐसे ही latest updates पाने के लिए हमारे चैनल helping hand को subscribe कीजिए कर दोस्तो